दोस्तों, मैं हूं विजय चौहान और हम देखने जा रहे हैं प्रेशर सोर। प्रेशर सोर क्या है? प्रेशर अल्सर और बेड सोर यह एक सीरियस और फ्रस्ट्रेटिंग कॉम्प्लिकेशन है। किन लोगों की? जिनको पैरालाइज, डेबिलेटेड और कोमाटोस पेशेंट की, जो कि लंबे समय से बेड रिडन है या फिर व्हील चेयर पे बैठे हुए हैं। इसमें क्या होता है? अल्सर बनते हैं। कैसे अल्सर बनता है? Ulcer when the soft tissue is compress, जब सॉफ्ट टिश्यू है ना वो कंप्रेस हो जाता है बिटवीन बोनी बोनी प्रोमिनेंस, जैसे कि इस्चियम, इस्चियम हो गया, सेक्रम हो गया, ट्रोकेंटर हो गया, और किन किन के बीच, एक तो ये बोनी प्रोमिनेंस और सपोर्टिंग स्ट्रक्चर जैसे कि बेड या फिर व्हील चेयर के बीच में, दोनों के बीच में कंप्रेस्ड हो जाता है क्या सॉफ्ट टिश्यू, इसके कारण प्रेशर सोर बन जाते हैं। Factor predisposition, predisposing to formation of pressure sore. Pressure sore कब ज़्यादा बनेंगे? जब मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर क्या था, एक फैक्टर था वो था प्रेशर। प्रेशर जब लग रहा था ज़्यादा, जिसके कारण हो रहा था प्रेशर सोर। लेकिन इसके अलावा यह paralysis, paresis, shearing force, malnutrition वाले लोगों में या एनीमिया या फिर एडवांस एज हो गई या फिर इन्फेक्शन होगा, इन कंडीशन में ज़्यादा प्रेशर सोर होने के चांस रहते हैं। क्लिनिकल फीचर की बात की जाए तो क्लिनिकल फीचर क्या है? सुपरफिशियल अल्सर होगा, डीप अल्सर होगा। सुपरफिशियल अल्सर की दो स्टेज है, एक अर्ली स्टेज है, एक लेट स्टेज है। उसके बाद एक डीप अल्सर है, उसकी भी दो स्टेज है, एक तो अर्ली स्टेज है और लेट। ये चार अपनी क्या है क्लिनिकल फीचर को ऐसे करके बांटेंगे। तो अर्ली सुपरफिशियल अल्सर में क्या होता है, इसमें अरिदमा हो, एरिदमा होता है, एडिमा हो जाता है और पंक्टेड हेमरेज मिलेंगे आपको, ठीक। इसके साथ साथ आपको अल्सर मिलेगा, ज़्यादा डीप नहीं गया है, ये सुपरफिशियल अल्सर है लेकिन इरेगुलर अल्सर है ये, ठीक है। और ठीक है, इसमें एरिथमा भी रहेगा, एडिमा रहेगा, पंक्टेड हेमरेज आपको मिलेंगे। अब लेट सुपरफिशियल अल्सर में क्या हो जाता है, ये पूरी स्किन लेयर में हो जाता है, full thickness of skin ulceration. इसके साथ साथ ये स्प्रेड हो जाएगा कहाँ तक, स्किन के नीचे सबक्यूटेनियस टिश्यू है तो वहाँ पर नेक्रोसिस हो जाएगी of the subcutaneous tissue, spreading necrosis of the subcutaneous tissue हो जाएगी, ठीक है। और ये फैलता कैसे है, जैसे कि बाहर ये ऐसा है तो कोन रूप में ऐसा ये नीचे डीपर स्ट्रक्चर को इन्वॉल्व करता जाता है। अब डीप स्ट्रक्चर को इन्वॉल्व करेगा तो डीप अल्सर में क्या होगा, सिकेट्राइजेशन और रोल्ड एज मिलेगी आपको, सिकेट्राइजेशन होगा, रोल्ड एज मिलेगी, eschar base of the ulcer पे एस्चार मिलेगा अपने को। इसके साथ साथ स्प्रेड ऑफ इन्फ्लामेशन, इन्फ्लामेशन भी फैलता जाएगा और बैक्टीरिया का इन्वेजन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ओपन है तो अब डीप, डीप तक, डीप अल्सर है तो डीप तक इन्फेक्शन हो सकता है। लेफ्ट डीप अल्सरेशन में क्या होगा, अब ये क्या करेगा, फेशिया है अपना, उसको भी ब्रेक डाउन करके कर देगा, breakdown of the fascia plane. इसमें क्रोनिक इन्फ्लामेशन होता है, fibrosis of the deep tissue हो सकती है, ठीक है। हमें ये पता होना चाहिए कि ये प्रे, जो प्रेशर सोर है या फिर प्रेशर अल्सर है, ये क्या है, ये, ये क्या है, टिप ऑफ, ये आइसबर्ग है। आइसबर्ग इसमें क्या होता है, टिप मतलब कि आपको बाहर केवल थर्टी परसेंट दिख रहा है, बीमारी अंदर जो भी है अल्सर अंदर सत्तर परसेंट होता है, ठीक है। ये हमने देख लिया। तो इसकी ये शेप क्या होती है, जैसे ये बोनी प्रोमिनेंस है, बोनी प्रोमिनेंस से यह अल्सर का बे, ये कौन शेप में रहता है, जैसे स्किन में इसकी टिप रहती है और बेस इसका रहता है बोनी प्रोमिनेंस के पास, ठीक है, ऐसा ये फैलता जाता है। अब इसको प्रिवेंटिव मेजर क्या है प्रेशर सोर के लिए, तो हमें क्या करना है, स्किन की केयर करनी है। जैसे कि आपको रेगुलर और पीरियोडिक स्किन का इंस्पेक्शन करना है। किन लोगों में, जो जिनको जैसे प्रेशर बहुत ज़्यादा है, पैरालिसिस हो गई है, कोमाटोस पेशेंट है, है ना, टोटल हिप रिप्लेसमेंट हुआ, व्हील चेयर पे बहुत लंबे समय पे, तो उनका आपको रेगुलर और पीरियोडिक स्किन, स्किन का इंस्पेक्शन करना है, ठीक है। कहाँ पे, ओवर the bony prominence पे। अगर आपको कोई से ये साइन दिख रहे हैं, जैसे कि वहाँ पे रेडनेस दिख रही है, इरिटेशन और अब्रेशन दिख रहा है, तो आपको जो भी प्रेशर है उसको रिमूव करना है। अब प्रेशर को रिलीव कैसे करें, इन बेड रिडन पेशेंट में आपको क्या करना है, bed ridden frequent change of posture, उनका पोस्चर बार बार चेंज कराएं, क्लोक हर दो घंटे में चेंज कराएं। अवॉइड लोकलाइज प्रेशर, एक जगह पर लोकलाइज प्रेशर को अवॉइड करें। बाय प्रॉपर बोनी बॉडी का अलाइनमेंट करें, प्रॉपर बॉडी का अलाइनमेंट करें, एक ही जॉइंट पे या एक ही बोनी प्रोमिनेंस पे ज़्यादा प्रेशर ना दें। यूज ऑफ एयर, एयर और fluid filled flotation mattress also lesser the risk of ulcer formation. Patient की फैमिली और पेशेंट को खुद को एजुकेट करे ये सब कि प्रेशर को उसको पोस्चर चेंज करते रहना है। फैमिली मेम्बर को अब अपन बताएंगे कि अगर रेडनेस इरिटेशन दी है तो उसको बताएं, इसके हेल्थ केयर प्रोवाइडर को भी ध्यान रखना है ये सब चीज़ें, ठीक है। स्किन जो है उसको क्लीन रखें और ड्राई रखें। आपको लेनोलिन लोशन लगाना है, मसा केयर करें पेरिनियम और जेनेटिलिया की, कब, जब अगर पेशेंट को इनकंटिनेंस की समस्या हो तब, ठीक है। अब ट्रीटमेंट क्या करें ऐसे पेशेंट का, तो ट्रीटमेंट के लिए सुपरफिशियल अल्सर है और डीप अल्सर, दो अल्सर है, तो सुपरफिशियल अल्सर के लिए आपको डिब्राइडमेंट करना है, बार बार डिब्राइडमेंट करना है और उसके बाद उसको ड्रेसिंग करना है, तो ये हीलिंग हो जाएगा सेकेंडरी इंटेंशन से। ये समय लेगा मेनी वीक टू हील, समय लंबा लेगा, ठीक है। अब डीप अल्सर है तो आपको क्या बेड, बेड साइड डिब्राइडमेंट करना है, नेक्रोटिक जो भी मटेरियल है उसको बाहर निकालना है। आपको ड्रेसिंग कैसे करनी है, बेड टू ड्राई तक ड्रेसिंग करना है, बेड पहले बेड से जब तक ड्राई ना हो जाए तब तक ड्रेसिंग करनी है। डिस्लोजिंग एजेंट भी लगाना है, सिस्टमिक एंटीबायोटिक देना है आपको, न्यूट्रिशन देना है, विटामिन सी, जिंक का जिंक देना है जिससे हीलिंग जल्दी हो। करेक्शन ऑफ स्पाज्म या फिर कॉन्ट्रेक्चर है कहीं पे तो उसको आ, हटा दें। मेथड क्या है, अब आपको ready ready the defect to close, अब क्लोज करना है डिफेक्ट को, तो क्या मेथड है, एक तो प्राइमरी क्लोजर हो सकता है, ठीक है, जो आपको डिब्राइडमेंट वो अंडरमाइन एज को अप्रोक्सीमेट लाना है और उनको Primary closure undermine un undermine and approximate the cut margin, ठीक है, मतलब पास में लाना, उनको क्लोज कर देना। आगे क्या है, एसएसजी क्या है, स्प्लिट स्किन ग्राफ्ट लगाना है आपको सिलेक्टेड केसेस में। स्किन फ्लैप कौन कौन से, ट्रांसपोजिशन फ्लैप है, रोटेशन फ्लैप है या एडवांसमेंट फ्लैप लगा सकते हो। कल, cultured muscle interposition for severe and ischemic pressure sore. Educate करें पेशेंट को, पे, पेशेंट के अटेंडेंट को, फैमिली में सबको एजुकेट करना है। तो ये हमने कंप्लीट कर रहा प्रेशर सोर। Thank you.